जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ आचार्य संध्या सक्सेना, Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक संस्थान, love solution by Sandhya Saxena. Sandhya Saxena astro की तरफ से आज सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी एक तरफा प्यार कैसे पाएँ। यदि आपको किसी से प्यार हो गया है और आपका प्यार एक तरफा है और आपको समझ में ये नहीं आ रहा है कि इस व्यक्ति को मैं हासिल कैसे करूँ या इससे कैसे अपना प्यार अपनाऊँ, तो आज का प्रयोग आपके लिए है। अपना एक तरफा प्यार पाने के सटीक सोल्यूशन उपाय आपको बताने जा रही हूँ। एक तरफा प्यार अगर आपको किसी से हो गया है तो सबसे पहले आपको उस व्यक्ति के बारे में जितनी ज़्यादा आप जानकारी जुटा सकते हैं जुटा लीजिए। जैसे उसका नाम क्या है, उसके माता-पिता का नाम क्या है, उसके परिवार के बारे में, या जो भी कुछ आप जानना चाहते हैं, जो भी आपको पता कर सकते हैं, पहले आप उस व्यक्ति के लिए जिसके प्यार में आपको एक दफ़ा प्यार हुआ है उसकी सारी जानकारी जुटा लीजिए। सारी जानकारी जुटा लेने के बाद ही आपको ये प्रयोग करना है। आपको प्रॉपर इमेजिनेशन में उस व्यक्ति की नाम, फ़ोटो, उसका एज, जो भी आपको पता है कि अगर आपको एग्जैक्ट उसका एज नहीं पता है तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको शायद पता हो कि वो चौबीस साल की है या वो अट्ठाईस साल का है। कई बार ऐसा होता है कि हमें कोई पसंद आ जाता है, लेकिन आपको ये चीज़ भी ध्यान रखनी है कि वो ऑलरेडी किसी रिलेशनशिप में ना हो या वो शादीशुदा ना हो। कई बार ऐसा होता है कि मेरे किसी प्रयोग को देखकर कुछ लोग थोड़ा सा गड़बड़ कर देते हैं, वो शादीशुदा औरत या शादीशुदा आदमी के पीछे पड़ जाते हैं, या वो आसपास ही किसी लड़की, कुंवारी लड़की कोई अच्छी सी है, मतलब उल्टे सीधे काम मत करो। सही काम के लिए कोई भी प्रयोग हो तो ठीक रहता है, उल्टे उल्टे कामों के लिए मत कीजिएगा। तो एक तरफा प्यार अगर आपको हो गया है और आप उसे शादी करना चाहते हैं तो ही आप इस प्रयोग को कीजिएगा, अगर आप उसके साथ संबंध बना के खुश रहना चाहते हैं तो। और अगर आप दोनों की रजामंदी से कोई संबंध बनता है तो अच्छी बात है, आप खुशहाल रहिए, बस अपने जीवन में सफल रहिए, खुशी रखिए। आज मैं आपको वो बताने जा रही हूँ। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको गुड़हल का फूल लेना है और गुड़हल के फूल की आपको कम से कम एक सौ आठ फूल लेने होंगे। अगर आपको किसी कारण से एक सौ आठ नहीं मिल पाते हैं तो फिर आपको सत्ताईस, कम से कम सत्ताईस तो लेने ही है। अब इन सत्ताईस गुड़हल के फूलों से हमें करना क्या है वो बताऊंगी, लेकिन इसके पहले श्रेयस चाहते हैं कि उनका यूएसए में सिलेक्शन हो जाए और वो बाहर जाना चाहते हैं, तो उनका बाहर का सिलेक्शन हो जाए ऐसा वो चाहते हैं। विद्या चाहती हैं कि उनको संतान के रूप में पुत्र संतान की प्राप्ति हो, ऐसी उनकी कामना है। और सुरेश जो है वो पुलिस इंस्पेक्टर बनना चाहते हैं, तो उनकी ये भी मनोकामना है। सुरेश तुम जो है हनुमान जी के उपाय किया करो। और सुरेश क्या, वो सभी लोग जिनको डिफेंस में जाना हो, जिनको एयरफोर्स, आर्मी, नेवी में जाना हो, पुलिस इंस्पेक्टर बनना हो, भर्ती में जाना हो, तो उन सबको हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। आप हनुमान जी की पूजा करेंगे तो आपका सिलेक्शन ज़रूर हो जाएगा। जितना आपका मंगल मजबूत होगा उतने अच्छे आप जो है वो बन पाएंगे, ठीक है। तो उसका आपको ध्यान रखना है। तो आपको, जैसे कि आपने मुझसे कहा कि आपको अगर एक तरफा प्यार हुआ है तो आप उसके लिए क्या करना है वो बताऊंगी, लेकिन जो मैंने तीन नाम लिए इन सभी की मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए भगवान श्री गणपति राजा का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। गणेश जी महाराज, मैं आपसे प्रार्थना करती हूँ इन सभी की मनोकामनाओं को पूर्ण कीजिए। गणेश जी, इन सभी की मनोकामनाओं को पूर्ण कीजिए, ऐसा मैं आपसे प्रार्थना करती हूँ। तो एक तरफा अगर आपको प्यार हो गया है और आप उस व्यक्ति को हासिल करना चाहते हैं, प्यार करना चाहते हैं, तो आपको गुड़हल के फूल लेने हैं सत्ताईस, और उन सत्ताईस फूलों को एक लाल रंग के धागे में आपको बांधना है और उसके बाद सीधे सीधे आपको भगवान गणेश के मंदिर में चले जाइएगा और भगवान गणेश को इसको आपको पहनाना है और पहनाकर आपको ग्यारह दुर्वा लेनी है और उससे भगवान गणेश के पैरों में इस, इसको चढ़ाकर आपको प्रार्थना करनी है कि आप जिस व्यक्ति को प्यार करते हैं वो व्यक्ति आपको हासिल हो जाए। आप इसको ग्यारह बुधवार कर लीजिएगा या आप इसे ग्यारह गणेश चतुर्थी पे कर सकते हैं। आपका जो व्यक्ति जिसके पीछे आप चाहते हैं कि वो आपको मिल जाए, वो इंसान आपको मिल जाएगा और आपसे वो प्यार भी करेगा और आपसे साथ रिश्ते में आ भी जाएगा। ठीक है, इसे आपको करना है ग्यारह, कम से कम ग्यारह बुधवार आपको सत्ताईस फूलों की गुड़हल की माला भगवान गणेश के चढ़ा के आनी है। छोटा सा प्रयोग है, इसको आप कर लीजिएगा, इससे आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। यदि आपको यूनिवर्स में अपनी कोई मनोकामना भिजवानी है तो आप भिजवा सकते हैं। और ऐसा कहा जाता है कि मैं यूनिवर्स में जिसकी भी मनोकामना भेजती हूँ उसकी पूरी हो जाती है। और दूसरी बात यह है कि अगर आपको कोई समस्या है तो आप eight one two six four seven six three double nine पर व्हाट्सअप कर दीजिएगा मुझे, आपका नाम, आपकी समस्या का नाम लिखकर, तो मैं उसको जब शाम को दस से दो के बीच में रीडिंग लगाती हूँ तो मैं आपकी भी रीडिंग कर दूँगी और आपको बता दूँगी क्या करना है। ठीक है, तो उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और अगर आप दान करना चाहते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, हमें कुष्ठ आश्रम के लिए और ब्लाइंड स्कूल जो है हमारा, और इसके अलावा बहुत सारे लोग हैं जिनको मदद की ज़रूरत है। आप जो भी छोटा मोटा पैसा देते हैं, इधर उधर दान वान करते हैं, उसको अकाउंट में अगर आप मेरे डालेंगे, बहुत सारे लोगों को मदद हो जाती है। और हाँ, जब भी आप मेरा कोई प्रयोग करते हैं तो खाली मत करना, उसके निमित्त ग्यारह इक्कीस रुपये जो भी हैं आप उसको दान कर दीजिएगा। मंदिर में चढ़ा सकते हैं, किसी को दे भी सकते हैं, लेकिन अगर आप मेरे अकाउंट में डाल देंगे तो आप जानते ही हैं कि मैं लोगों के खाने की व्यवस्था कराती हूँ, कपड़ों की व्यवस्था कराती हूँ और जो भी मुझसे बन पड़ता है। और आप भी इसमें जुड़ सकते हैं। और मुझे उत्तराखंड सरकार की तरफ से भी इसलिए अवार्ड मिला है और ये जगत गुरु आदि शंकराचार्य जी के द्वारा से भी मुझे मिला गया था, मेरे सोशल वर्क की वजह से मिला है मुझे अवार्ड। तो आप मुझसे जुड़ना चाहें तो जुड़ सकते हैं। और जब हम किसी की मदद करते हैं ना, तो आपको पता होना चाहिए कि जब आप किसी की मदद करते हो तो ईश्वर आपके लिए मदद भेजता है, ये डेफिनेट है। और ख़ास तौर पे अगर कुष्ठ रोगियों के लिए, नेत्रहीन बच्चों के लिए आप मदद करेंगे तो ईश्वर आपको मदद ज़रूर करेगा। तो आज के लिए इतना ही, आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।